Welcome to cook with Premlata. मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। और ये आज मैं प्याज भाजी की रेसिपी डालने वाली हूँ। और मैंने प्याज भाजी को काटते हुए नहीं दिखाया था। मैंने आज सुबह सोचा था ब्लॉग बनाऊँगी, लेकिन आज मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी और मैं शाम का ब्लॉग है मेरा। शाम को मैं बना रही हूँ सब्ज़ी प्याज भाजी की। और ये है कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है और इसमें मैं लहसुन डालूँगी और लहसुन, प्याज और प्याज को अच्छी तरह से भूंज के उसमें मैं चना दाल डालूँगी। Pyag bhaji को मैं चना दाल के साथ में बनाना पसंद करती हूँ। आप चना दाल डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है उसका। और ये देखिए प्याज और चना दाल साथ ही साथ भूंज रहा है। अभी चना दाल मैंने डाला नहीं है, चना दाल डालूँगी। प्याज जब थोड़ा लाल हो जाए तो चना दाल डालिएगा, इसमें चना दाल का स्वाद बहुत अच्छा लगता है। और साथ ही साथ उसको लाल करते हुए भूंजिएगा। और ये देखिए, ये प्यूरी है, टमाटर, अदरक, लहसुन, अदरक नहीं, सॉरी, टमाटर और मिर्च का प्यूरी है। और इसमें तो मैंने लहसुन काट के डाला था। और ये देखिए नमक भी साथ ही साथ मैंने डाल दिया है, क्योंकि साथ में डालने से क्या है, कोई भी सब्ज़ी अच्छी रहती है। और मैंने साथ ही साथ डालना पसंद किया। और इससे थोड़ा लाल हो जाए तो मैं प्यूरी डालूँगी, टमाटर और मिर्च की प्यूरी। लहसुन को मैंने बारीक बारीक काट के डाला हुआ है। आज सुबह से मेरा तबीयत थोड़ा ठीक नहीं चल रहा था और इस वजह से मैंने सुबह में ब्लॉग नहीं डाला है। आज की ब्लॉग थोड़ा छोटी है। और ये देखिए मैंने प्यूरी डाल दी है। मैं देखिए इसमें टमाटर और मिर्च की ही प्यूरी है, तो इसको अच्छी तरह से भूंजना है। तेल निकलते तक इसको अच्छी तरह से भूंजिएगा और लास्ट में इसमें हल्दी डालिएगा। और इसमें और कुछ नहीं डालना है, सिर्फ मिर्च, अदरक, मिर्च सॉरी अदरक नहीं, मिर्च, लहसुन, प्याज, चना दाल और इसी का ही बनता है ये। और हल्दी डालिएगा, इसमें मसाला वसाला नहीं पड़ता है। आप किसी, आप आपकी मर्ज़ी है, लेकिन भाजी में मसाला नहीं पड़ता है। और इसमें बहुत अच्छा लगता है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और देखिएगा इसको जब अच्छी तरह से पक जाए तो इसमें हल्दी डालिएगा। हल्दी डालने के बाद देखिएगा धीरे धीरे देखिए मैं हल्दी डाल रही हूँ और आधा चम्मच मैंने हल्दी डाला है। और जब अच्छी तरह से तेल छूटने तक आपको उसको थोड़ा भूंजना है। जब वो अच्छी तरह से भूंजा जाए तो आपको Pyag bhaji जो होता है, Pyag bhaji दो तीन तरह का मिल, दो तरह का मिलता है मार्केट में। और मैंने वो छोटी छोटी कली वाली जो Pyag bhaji आती है, वही वाला मैंने काटा है, वही वाला बना रही हूँ। और एक प्याज वाला भी आता है, जो प्याज का साथ बंधा रहता है, दो चार कली वाला, वो नहीं मैंने लिया है। ये एक एक कली वाला जो प्याज का छोटा छोटा कली वाला आता है, वो Pyag bhaji है। और मैंने इसको अभी का सीज़न में बहुत अच्छा लगता है ये खाने से। और उसी को अब मैंने महीन महीन काटा हुआ है। और ये देखिए, इसी को आप डालिएगा और ये बहुत जल्द पक भी जाता है और ये अपना पानी भी छोड़ता है, इसलिए इसमें एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैंने थोड़ा सा डाला था क्योंकि जो मैंने मिक्सर ग्राइंडर में जो पानी रखा हुआ था, वो सॉरी, पानी जो भुजा ये किया था, हल्दी में टमाटर का मसाला बनाया हुआ था, वो वाला पानी मैंने इसमें थोड़ा सा डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है, एक्स्ट्रा पानी मैंने नहीं डाला है। और ये अच्छी तरह से अपने पानी में ही पकेगा। बहुत सुंदर सा इसका एक ये आता है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसका, आप बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। और देखिए ये आधा से आधा तो ऑलरेडी पक चुका है। और ये देखिए कितना अच्छा इसका ये है और ज़्यादा टाइम नहीं लेता है, पक जाता है, बहुत जल्द पक जाता है, क्योंकि ये पानी अपना भी पानी छोड़ता है और नमक भी साथ ही साथ डाल दीजिए तो जल्दी पक भी जाता है। और देखिए आधा से ज़्यादा ये पक चुका है और ये सब्ज़ी मेरा पक चुका है पूरी तरह से। ये देखिए आप, ये सब्ज़ी पूरी तरह से पक चुकी है। अब इसको मैं हटा दूँगी और ये आटा सान रही हूँ, आटा कितनी रोटी की तैयारी कर रही हूँ और सीरियल भी देख रही हूँ, फैमिली बैठे हुए हैं, हस्बैंड भी बैठे हुए हैं, टीवी देख रहे थे, मैं भी टीवी देखते देखते अपना आटा सान रही हूँ, आटा गूंद रही हूँ। और आटा में मैंने नमक और अजवाइन डाला हुआ है। अब मैं ठंड में अजवाइन ज़रूर डालती हूँ आटा में, इससे क्या होता है बदन में थोड़ा गर्माहट आता है और पेट भी सही रहता है। और आप भी आटा में अजवाइन ज़रूर डाला करिए। और ये देखिए मेरा आटा पूरी तरह से गूंद के तैयार है और मैं लोइयाँ बना रही हूँ। और ये देखिए रोटी बनाना भी मैंने शुरू कर दिया है। ये छोटी रोटी है, आपको जैसे मैंने कल भी बताया था कि मैं छोटी रोटी और शुरू में और लास्ट में एक छोटी रोटी ज़रूर बनाती हूँ। उसी तरह से मैंने अपनी रोटियाँ देखिए बना के कर रही हूँ, तैयार कर रही हूँ। और उसके साथ आज तबीयत थोड़ा मेरा ठीक नहीं था, इस वजह से दिन भर काम बड़ा सुस्त चला मेरा। मौसम के हिसाब से ऐसे तो मेरा फीवर उवर कुछ नहीं था, लेकिन बदन में बहुत काफ़ी दर्द था, इस वजह से आज मैं अपना सुबह का कोई ब्लॉग नहीं डाल पाई। और ये देखिए मेरा रोटी सीख के तैयार है, पहला रोटी मेरा बन चुका है। मैं और इसी तरह से मैं धीरे धीरे रोटियाँ बनाऊँगी। और मेरे हस्बैंड बैठे हुए हैं खाना खाने के लिए, उनको सबसे पहले मैं गर्मा गर्म दे देती हूँ। और जब पूरी रोटियाँ बन के तैयार हो जाती है तो मैं और मेरे दोनों बच्चे हम लोग एक साथ खाते हैं। तो हस्बैंड खा के अपना सो जाते हैं, फिर हम लोग खाते हैं या फिर सीरियल देखते रहते हैं। तो मैं मैं और मेरे दोनों बच्चे बैठ के खाते हैं। और ये देखिए, ये दूसरी रोटी बन के तैयार हो रही है। दो रोटी का ही मैंने दिखाया है इसमें। और आपको मेरा चैनल कैसा लगता है ज़रूर कमेंट में बताइएगा। और आप फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा अच्छा लगता है। और इसी तरह से मेरे चैनल को आप देखते रहिए, फैमिली के साथ शेयर करते रहिए, कमेंट करते रहिए, like and subscribe, like and subscribe ज़रूर करिएगा। And thanks for watching my video. आप सबको मेरा, आप सबको धन्यवाद है मेरे चैनल में आने के लिए। Thank you है बहुत बहुत। आप सब मेरे चैनल को पसंद करते हैं इस वजह से, और इसी तरह से मेरे चैनल को आगे बढ़ाने में मेरी हेल्प करें। और ये देखिए मेरी रोटियां बन के तैयार हो गई है। इसी तरह से आपसे बात करते करते मेरी रोटियां भी बन गई है। मैं एक साथ दो दो रोटियां सेक लेती हूँ। Thanks for watching my video. Bye.